आप सभी का चैनल पर हार्दिक स्वागत है प्यारे बच्छों हम पढ़ेंगे आज कक्षिया बारा की सेकंड बुक का सेकंड लेसन है दे टाइगर किंग उसके हम 50 MCQ लगबग 50 परसन है MCQ मल्टिपल चोइस क्यूशन उनको हम हल करेंगे लगबग प्रिक्षाओं के अंदर यहीं से आ जाते हैं तो मादेमिक स्वागत ने ये बिल्कुल का आया कि 40 परतिशत है वो परसन छोटे आने चाहिए और उसमें से लगबग 32 परसन बनते हैं 10 परसन तो ये objective पूछे जाएंगे अर्दवार्शिक प्रिक्षा में 5 पूछे गए थे जो बिल्कुल 5 कई जगे 10 पूछे कई जगे 20 पूछे लेकिन वो गलत था लगबग उनको 10 के आसपास परसन पूछने चाहिए थे लेकिन अब जो बोर्ड का पेटरन है उसमें विल्कुल 12 परसन पूछे गए हैं तो यहां से आपको 12 परसन पूछे जाएंगे multiple choice क्यूशन के हमने पीछे 3-4 पाठों के multiple choice क्यूशन बना दिये हैं जिसमें से आपका indigo है indigo का बना दिया है last lesson का बना दिया है और third level part है उसका भी हमने बना दिया है third level का भी बना दिया है last lesson, third level indigo और lost spring इन 4 पाठों के हमने एक वीडियो बना दिया है जो आपको playlist में आप जैसे ही जाओगे हमारे YouTube चैनल के अंदर पहले home page मिलेगा home के बाद वीडियो मिलेगा और वीडियो के बाद इधर playlist लिखावा मिलेगा क्या लिखावा मिलेगा playlist उसमें class 12 इंगली से MCQ डूंडोगे तो आपको मिल जाएगा उपर ही उपर मिल जाएगा और वहाँ पर आप देख सकते हैं सारे वीडियो अपलोड के और अन्य पाठों के सारे वीडियो अपलोड के जाएंगे यहां पर MCQ के तो हम इनको पढ़ना शुरू करें The Tiger King MCQ के उसन विथ आंस्वर इसको पढ़ना शुरू करें उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और घंटे का निसान दबा कर All बटन पर कलिक करते हुए अन्य सात्यों के साथ सेर कर दीजिए पर्शन नमबर एक Who is the author of the Tiger King Tiger King का लेख कौन है तो इसमें है रामा स्वामी अयर कृष्णा मूर्ती चार्ल्श डिकन कमलादास या कोई नहीं तो इसमें है रामा स्वामी अयर कृष्णा मूर्ती यानि ए उत्तर है उसके बाद आगे बढ़ते हैं अगले प्रशन के What is the author's pen name author का pen name क्या है pen name निक name तो author का निक name चलकी बलकी कलकी इन में से कौन सा है कलकी है यानि C ये लेख खुद के और उसकी पतनी के दोनों के नाम से बनाया हुआ है एक-एक अक्सरोद को लेके तो इसका C उत्तर हो गया आगे देखो From the way did the author drive his name author ने अपना ये नाम कहां से drive किया है कहां से निकाला है From the prefix of his name अपने नाम के उपसरग से अपने नाम के परते से अपने पतनी के नाम के परते से तो उसने अपने और अपनी पतनी तो ये नीचे वाला देखो From the suffix of his and his wife's name यानि अपने और अपनी पत्नी के नाम से तो आपका D उत्र हो गया आपका उत्र क्या हो गया D हो गया दोनों का नाम मिला के अब देखो इसमें क्या कहा गया है अगला परसन देखो यह बहुती महत्वन परसन है What is the theme of the story कहानी की विस्टू क्या है पक्सी जानवर देखो पक्सी की तो कोई चर्चा नहीं है अब बात करते हैं जानवर की तो जानवर की सिद्धी तो कोई बात ही नहीं है Birds and animals live on the planet पक्सी और पसू इस ग्रेपर रहते हैं तो यह तो सबी को पता है लेगिन इस पार्ट में कहां कहा गया है कि पक्सी और पसू यहां रहते हैं डी देखो All birds and animals have an important role of maintain the ecological balance कि सारे पक्सी और पसू है वो एक important role अदा करते हैं महत्वपुन भूमिक अदा करते हैं तो maintain काईम रखने के लिए ecological balance पास्तिति की नियंतर इन्नी सारे पसू और पक्सी है वो इस ग्रह के उपर पास्तिति की नियंतरन कोमेंटें रखने के लिए महत्वपुन भूमिक अदा करते हैं यह उत्र हो सकता है यह कैसे उत्र हो सकता है क्योंकि इस lesson के अंदर tigers को मारा जा रहा है जो tiger king नाम का वेक्ति है जन्ग जन्ग बहादू कह सकते आप उसे वह है बागों को मारा है जो बिल्कुल ही गलत है ऐसा कमिना वेक्ति तो मैंने कभी देखा ही नहीं इस परकार से बागों की हत्या की जा रही है जीवों की हत्या की जारी चाए वो जीव हिंसक हो या कैसे ही जीवो जंगली जानवर है और वो जंगल में रहे रहे हैं और उनकी हत्या की जा रही है अपने स्वार्थ के लिए जो बिल्कुल भी गलत है हाँ कई वार क्या होता है कि सामने कोई आ जाये और वो व्यक्ति को खाने लग जाये मारने लग जाये तो आतमरक्ष्या के अंदर आप जीव की हत्या कर सकते हैं परन्तु आप किसी एक भविश्यवानी के अधार पर या किसी अन्य कोई बात के अधार पर किसी जीव की हत्या क पाप है जो बिल्कुल नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि ये जो सारे जीव होते हैं ये है इस प्रकृति के अंदर परस्तिति की जो नियंतन है उसको बनाए रखने के लिए बहुती मैतोपून है जीव हत्या पाप है हमारे धरम गरंतों में ये बात कही गई है आगे बढ़त पीपल लोगों पर एनिमल्स जानवरों पर बढ़स पक्षियों पर या ओन दा फाल्स प्राइड जूटे गमंड इगो एहंकार एंड श्ट्बोर्नेस ऑप दी पावरफुल पीपल और यूं कह सकते हैं जो सक्तिसाली लोग है उनके दम पर गमंड पर तो यूं कहा गया है कि सक्तिसाली लोगों के गर्व एहम दम की जूटी शान यूं कह सकते हैं तो यहाँ पर जो ये कहा गया है कि वेंग ये किसके उपर है तो वेंग ये किसके उपर है सक्तिसाली लोग जो जूटी शान रखते हैं एहम रखते हैं दम रखते हैं उसके उपर ये कहानी है उसके छोड़ते हैं अपने जिलानी जंग जंग बहादूर नाम का राजा है क्या नाम है उसका जिलानी जंग जंग बहादूर नाम मान लेते हैं अपने अब ये है वेक्ति एक सक्ति साली राजा है तो सक्ति साली और ये सक्ति साली राजा इसको ये कह दिया जाता कि तेरी मर्ति हुए वो बाग से होगी तो इसने बागों को मारना शुरू कर दिया तो ये अपने आप में एक सक्तिसाली वेक्ति है और एक जूटे घमंड, जूटी शान, जूटे दंब, इगो, एहम के कारण जीवों की हत्या करता है तो यही एक क्या है? वेंगे है तो यहाँ पर यही बात कही गई है कि इस कहानी में वेंगे क्या है? सेटायर वेंगे, वेंगे किस पर है? तो वेंगे किस पर है? सक्तिसाली लोगों के जूटे दम, अहंकार और घमंड के उपर वेंगे है आगे बढ़ते हैं अगले प्रसंद की और अबाउट विच टायम इस दा स्टोरी बेष्ट यह कहानी है, वो किस समय की है? अबाउट विच टायम इस दा स्टोरी बेष्ट आइए, तो यहाँ पर यह राजाओं के समय की है तो आपका दी उतरा गया है किस के सासन के तेत राजा रह रहा था यानि उपर जो सासन था वो किस का था यानि राजा का सासन था लेकर उपर सासन किस का था सोवियर्न रूल, क्विन्स रूल, किंग्स रूल या अंडर देथम रूल और ब्रिटिस तो ये था under the thumb rule of British British का सासन था आपको पता ये एक British आता है और वो कहता है कि मुझे बागों का सिकार करना है तो ये आपका ड्डी उतर हो गया अगला परसंद देखो What does Durai mean in the story? Durai का अर्थ इस कहानी में क्या है? Chief Leader in Bengal Chief Leader in Andra Chief Leader in Tamil ये नन इन में से कोई नहीं तो यहाँ पर कहानी है तमील की तो ये Chief Leader in Tamil के है Chief Leader in Tamil है तो सी उतर हो गया आपका Who is Durai Sani? Durai Sani कौन है? An old lady एक बुडी महिला एक young lady ज़्वान महिला एक greedy woman वाइपो पे high rank British officer एक लालची महिला जो एक अंग्रेज उच अधिकारी उच अंग्रेज अधिकारी की पत्नी तो ये आपका उतर है C कौन सा उतर है आपका? C है अब ये लालची के से हैं? वो उसने राजा ने बहुत सारी अंगूठिया बिजवाई थी वो उसने सारी अपने पास रख ली थी तो वो लालची हो गई कर नहीं हो गई? नेक्स्ट परसंद की बात करते हैं इस कहानी में टाइगर किंग कौन था? सर जिलानी जंग जंग बहादूर M.A.D. S.E.T.C. C.R.C.K तो आप देखो कि नाम तो आपको सभी मिले थे लेकिन ये तो नाम नहीं ये उपादियां है और उसका नाम है सर जिलानी जंग जंग बहादूर Dear students Please like video and subscribe channel Share your friends Next question What did the astrologer predict? Jyoti छी की क्या भवी से वानी थी? The boy will be a king लड़का राजा बनेगा The boy will visit the world लड़का इस संसार का भर्मन करेगा The king will be killed by the hundred tiger The king राजा will be killed by hundred tiger राजा सोवे बाग के द्वारा मरा जाएगा या कुछ नहीं तो ये ही भवी से वानी थी? C कि राजा की हत्या है वो सोवे बाग के द्वारा की जाएगी? ये ही भवी से प्रेडिक्ट माने होता है भवी से वानी करना प्रेडिक्शन होती है भवी से वानी तो C आपका उत्र हो गया अगला क्योंसन What did the king utter to astrologers prediction What did the king utter King के utter मलब सब्द निकलना मूँ से कुछ निकलना To astrologers prediction मूँ से कुछ लिखने का मतलब निकलने का मतलब यहाँ पर है सब्द निकलना कुछ और नहीं जिसे लार निकलना है यह गयरा नहीं है कोई खांसी आना यह नहीं है केवल सब्दों की बात है तो What did the king utter to astrologers prediction यानि जियोतिसी की जो भविश्यवानी थी उसके उपर राजा के क्या सब्द थे अब राजा मलब उस वक छोटा सा बच्चा था Let tiger watch बागों को देखो Let tiger beware बागों साउधान Let tigers be careful बागों से साउधान रहना होगा नन कोई नहीं तो बागों साउधान यह आपका उतर यानि बी उतर है उसने कहा था बागों साउधान हो जाओ मैं मारने के लिए जल्दी ही बड़ा हो रहा हूं How did the child grow लड़का कैसे बड़ा हूँ drinking यह मिनिंग गलत है उपरवाली drinking gods milk like other royal children's drinking gods milk यानि गाय का दूद पीके गाय का gods मिलब बकरी का दूद पीकर अन्ने राजकुमार की तरह है drinking बपेलोज milk like other royal children बेंस का दूद पीकर अन्य राजकुमारी को तरह है और ड्रिंकिंग काउस मिलक लाइक अधर रॉयल चिल्डरन और गाई का दूद पीकर यह अन्य बच्चों की रॉयल अधर रॉयल चैल यह अन्य साही बच्चों की तरह है गाई का दूद पीकर तो यह तोड़ा ड्रिंकिं गाई का दुद पीकर बड़ा हो गया अगला प्रसन देखो क्या है देखो माता कम ध्यान रखती है और जो दहाई एक नोकरानी की रूप में होती है आज अपने यूं कह सकते हैं आज कल तो दहाई है नहीं लेकिन आज कल तो नोकरानी है है जो एक जे किराई की रूप में या रेंट के रूप में या मासिक वेतन के रूप में रहती है तो दहाई वो पहले रहा करती थे तो आपने इतिहास पर सिद धाई सुना होगा पन्ना धाई का ना जो महारणा उद्दे सिंग की धाई थी धाई माता जिसे अपने कह सकते हैं एक तरीके से ये भी अच्छी तरह से माता का रोल अदा करती है, मातों के उल जनम देती है, लेकिन ये धाइम है वो पालन पोसन करती है, तो एन इंग्लिस नेनी के द्वारा राजा का पालन पोसन किया गया था, आगे बढ़ते हैं अगले प्रसंद के और, राजा किस उमर के अंदर ताज पहनता है, यानि किस उमर के अंदर वह लड़का राजा बन जाता है, तीस वर्स, पंदरा वर्स, बाइस वर्स या बीस वर्स, तो बीस वर्स की उमर में, यानि डी उतर है आपका, तो क्या कहा गया है कि राजा ने किस प्रकार से चेलेंज चुनोती को तो उसने कहा था कि मैं सो भाग मारूँगा तो सो भागों को मार कर भी उतर हो गए आपका यही चुनोती थी उसने जोती सी की भवी से वानी की कि मैं सो भाग मारूँगा राजकुमार ने साधी कब की वहें डिट दी प्रिंस मेरी राजकुमार ने साधी कब की एट दी एज ओप टवंटी एट दे एज ओप टवंटी यही बीस वर्स की उमर में वहें ही किलेट दे फर्स टाइगर पहला बाग मार कर अप्टर किलिंग ओल दे टाइगर इंदस्टेट राजके सभी बाग मार कर तो उसने साधी कब की थी राजके सभी बाग मार कर तो आपको वहेंगे याद होगा दिवान और राजा के बीच में जो वहेंगे चल रहा था आप वो गेंगे आपके दिमाग में आ गया होगा राजा ने कहा मैं मुझे बाग चाहिए तो उसने कहा कि मैं तो बाग हूँ नहीं आप मेरी तरफ बंदूग क्यों कर रहे हो तो वो कह रहा है कि मुझे साधी करनी है तो कियरे साधी आप बाग से थोड़ी करोगे बाग रानी बहुत खतरनाक होगी हमारे समराजे के लिए आपके पुरूजों ने तलवार से बाहले से खांटे से साधी की थी तो आप इस बंदूग से साधी कर लो लेकिन बाग से नहीं तो इस परकार के जो क्यूशन्स या वो जो आपका यूँ कह सकते हैं एक डायलोग स्था इन दोनों के बीच में चलाता वहीं पर ये साधी की वारतालाप होई थी और वहीं पर ये निश्चित किया गया था कि बागों की कमी हो गई है इसलिए राजा साधी करेगा और ऐसा एक राजे ढूंडा जाए जहां पर एक विवा के योगे राजकुमारी हो और उस राजे के अंदर उस समराजे के अंदर बागों की संक्या भी अच्छी हो तो आपका सी उतर हो गया और राजा ने किस साधी की टू एक गरल एक लड़की से टू एक प्रिंसे एक राजकुमारी से टू एक प्रिंसे भुजफादर हैड मैनी टाइगर्स उस ऐसी राजकुमारी से जिसके पिता जी के समराजे में बहुत अधिक बाग थे या ओल सभी से तो आपका C उतर है अब नीचे दे रखाए D all भी तो हो सकता है क्योंकि उसने साधी की वो लड़की भी थी उसने साधी की वो लड़की के साथ राजकुमारी भी थी और ऐसी राजकुमारी जिसके पिता जी के सम्राज्जे के अंदर बहुत सारे बाग थे, तो all उत्तर भी हो सकता है, लेकिन बहुतर ये रहेगा आपने c उत्तर कर देते हैं, by the way आपने all भी कर दिया तो गलत नहीं होगा, confuse मत होना, यही रखना ध्यान में, what is the theme of the story, कहानी की विश्यवस्तु क्या है, देखो कहानी की विश्यवस्तु हमने पहले भी पढ़ ली, उसमें क्या था, कि सकति साली powerful people's pride, selfish, ego कह सकते हैं, जैनि सकति साली लोगों का गमंड, दम, एहंका, और यहाँ पर क्या है, what is the theme of the story, वो option तो है ही नहीं, desire of power, desire to have power for one's selfish interest and not for the welfare of the, आगे क्या लिखावा है, people, desire to help others, desire मनी थी इंच्छा, सकती की इंच्छा, बिलकुल नहीं है, और C है, desire to help other, अन्य लोगों की साहिता करने की इंच्छा, ये भी यहाँ पर नहीं है, इस पार्ट के अंदर, तभी से बस तु कहा हैं सकते हैं, desire to have power of one's selfish interest, यानि एक स्वार्थी वेक्ती की इंच्छा, बिलकुल यहीं है, B यानि स्वार्थ परक कह सकते हैं, स्वार्थ परक इंच्छा, और लोगों के कल्यान की कोई इंच्छा नहीं है, इसी बात की जो सकती होती है, वही इस विशे वस्तु पर आदारी तमारा पार्थ है, desire to have power, desire मनते इंच्छा टू है, और रकना पार सकती, पर वन सेलफिस, यानि एक वेक्ति की, खुद की स्वार्थ की, या अपनी खुद की इंच्छाएं, पूर्ति करना, और लोगों के कल्यान की कोई बात नहीं करना, यही इस पार्थ की विशे बस्तु है, तो इस पार्थ के अंदर, अपने देखा होगा, कि राजा है, वो अ गगाउं में गया था, जहां पर उसने पहले तो टेक्स कम कर दिये, अपने स्वार्थ के लिए किये थे, कि बाग मिल रहा है, और बाग नहीं मिला, तो वहाँ पर टेक्स है, वो दुगने चेर्गने कर दिये गए थे, और नौकरों को नौकरियों से हटाया जा रहा था, त अपने साधी करने का निश्य क्यों किया, तो बाई टाइगर्स बाग खरीदने के लिए, तो आउन टाइगर्स अपने बागों के लिए, तो टेम टाइगर्स बागों का सिकार करने के लिए, या तो अचिव इज टारगेट ओप, देखो टेम माने खाल निकालना भी होते है बागों की खाल निकालने के लिए तू अचिव हीज टारगेट ऑफ किलिंग अंडे टाइगर्स यानि अपने सो बाग मारने का टारगेट होता है लक्से को अचिव करने के लिए प्राप्त करने के लिए सो बाग मारने के लक्से को achieve करने के लिए उसने साधी की तो आपका उतर यही है D number आगे बढ़ते हैं Q son what became the cause of king's death राजा की मर्त्यू किस परकार से हुई राजा की मर्त्यू के से हुई किस की वज़े से हुई वो जानना है हमें ए टाइगर एक बाग से हुई नहीं हुई ए टाइगर फ्रामीज वाइप स्फॉरेश्ट उसकी पतनी के जंगल के एक बाग से हुई नहीं हुई ए टाइगर इनी स्टेट अपने राज्य के एक बाग से हुई यह भी नहीं हुई दा वूडन टाइगर फ्रामीज टॉई सोप खिलोनों की दुकान से लाएगे लकडी के बाग से उसकी मरती हुई बिल्कुल यह उत्र आपका सही है डी है वो सही उत्र है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्योशन जो अपने पुत्र के साथ वो लकडी के बाग से खेल रहा हुता उस वक्त उसकी मौत हो गई थी वट पियश्ट महराजास राइट हैंड पियश्ट माने होता है छेद करना या बुसना कह सकते महराजा के दाइने हाथ में क्या बुस गया था यानि जो खिलोने वाला टाइगर था उसके शऩ्ट गया ताइगर की टांगे चुब गई तो क्या यह बुद गये थे उसके यह । खुब गई थे उसके सलायों जिसे अपने कह सकते हैं खुर्द रहा था हो तो ए उत्र हो गया इसका वास्तों में सुमे बाग को किसने मारा था वन ओप दी हंटर्स वू एकंप्टेट दे किंग सिकारियों में से एक ने जो राजा के साथ थे सॉल्जर सेनिको ने, किंग्स गेश्ट राजा के महमानों ने ब्रेटिस हाई ओपिसर और एक उच अंग्रेज अदिकारी ने किसने मारा था सुमे बाग को सिकारियों में से राजा के साथ जो सिकारी थे उनमें से किसी एकने मारा तो ए उत्तर हो गया आपका, कौन सा उत्तर हो गया आपका ए उत्तर हो गया ये ध्यान में रखना है नेक्स्ट क्यूशन वाई वास दे किंग काल दे टाइगर किंग राजा को टाइगर किंग के नाम से क्यों जाना गया वाई वाई बागों का सोकिन था नहीं वाई अपने पास बहुत सारे बाग रखता था ये भी नहीं वाई वाई बागों की खाल निकाली थी ये भी नहीं है क्योंकि उसने 100 टाइगर मारे ये उत्तर है आपका कौन सा उत्तर है ये डी नमबर क्योंकि उसने 100 बाग मारे थे ये ही उत्तर है नेक्स्ट क्यूशन की बात करते हैं अगला क्यूसन देखो क्या है Why did महाराजा put a Ben on Tiger hunting in his state Ben माने होता है परतिबंद लगाना Hunting माने सिकार करने पर महाराजा ने अपने सामराज्य में बागों की सिकार करने पर परतिबंद क्यों लगा दिया था To prove the priest's prediction wrong यानि to proceed करने के लिए उस पुजारी की जो बविश्यवानी थी जो तीसी की जो बविश्यवानी पुजारी नहीं था वो वो क्या था एस्ट्रो लोजर था यहां पर गलत है यानि तू पूजारी की बविश्यवानी गलत करने के लिए या जो तीसी की बविश्यवानी गलत करने के लिए तू आपका उत्र ये नीचे वाले तीनों ही नहीं है, यानि नहीं तो बागों के परती देया रखता है, नहीं उनसे प्रेम करता है, और नहीं सकती दिखाता है, वो तो जोती सी की बवीश्यवानी को गलत साबित करना चाहता है प्रूमानियोता सिद्ध करना तो आपका उत्तर नंबर ए हो गया प्यारे विदार्तियों बहुती अच्छे विदार्तियों अगला परसन है What does कलकी ट्राइंग टू सो इन दिस स्टोरी कलकी यानि करश्णा स्वामी अयर मूर्तिये इस कहानी में क्या दिखाना चाहता है कलकी इस कहानी में क्या शो करना चाहता है The Fidelity of Going Against The Destinity यानि भग्ये के खिलाप जाकर यह यूं कह सकते हैं किस्मत के खिलाप जाकर भविश्य निर्मान करना B. King Salonis, राजा का चिछलापन, फाल्स प्राइड एंड इगो जूटा एहंकार और गमंड कह सकते हैं और नन कोई नहीं तो यहाँ पर देखो जूटा एहंकार और गमंड तो है भई C. तो है उत्तर, परन्तु यहाँ पर अब A. उत्तर आ गया है और वो इसके खिलाप जाकर भागे को बदलना चाहता था वो इससे निर्मान करना चाहता कि मुझे बाग मारेंगे और सोवाग मारेगा मैं सोवाग को खुद मार दूँगा तो मुझे कैसे मारेगा सोवाग तो इस परकार से आपका उत्तर है वो A रहेगा ए नहीं होता है तो सी उतर रहेगा आगे देखो एगला परसन क्या है what is the irony in the story इस कहानी में irony क्या है वेंगे क्या है देखो सेटाइर पटके आये उपर आपन सेटाइर irony ये जो वेंगयात्मक कत्थन होते है वेंगयात्मक कहानी या निवंध होते है दोनों वेंगे पर आदारीत है, वेंगे ही है What is the irony in the story, इस कहानी में वेंगे क्या है King's desire to prove prediction wrong राजा की इंच्छा to proceed करने की prediction wrong यानि जो बविशेवानिया थी उसको गलत करने की इंच्छा King's desire to marry, राजा की साधी करने की इंच्छा King's desire to kill tigers, राजा की बाग मारने की इंच्छा The king killed 99 tigers and died because of a toy tiger आईरनी वेंगे क्या इसमें, राजा ने निन्यान में बाग मार दिये and died because of a toy tiger और एक लकडी की खिलोने के tiger से मर गया छी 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 यही आईरनी है देखो कैसा गटिया राजा है, कितना हलका राजा है दिये और मर किसे गया, लकडी के बाग से अपने तो रोजाना पेडों पर चड़ते हैं, उनको काटते हैं लकडिया हमें थोड़ी मारती है तो यही इसमें क्या है आईरनी है, वो वेंगे है समझ में आगी आईरनी नहीं आई है, तो आज आईगी दुबाराँ पड़ लेना क्यूसन, why was the king in danger of losing his kingdom राजा का समराजे किस परकार से खतरे में पड़ गया था क्योंकि उसने एक उच अंग्रेज अधिकारी को बागों का सिकार करने से मना कर दिया क्योंकि उसने सभी बाग मार दिये थे क्योंकि उसने एक अंग्रेज अधिकारी को प्रोहिबिट माने होता है प्रतिबंद करना उसने एक अंग्रेज अधिकारी को बाग मारने से प्रतिबंद कर दिया था इसलिए उसका समराजे खत्रे में जाने की संभावना थी खत्रे में आ गया था ए उत्र है आगे बढ़ते हैं अगले परसन के और अगला परसन पहरे विदार्थियों डिस्क्रिप्शन में वाट्सप ग्रूप, फैस्बूक, पैज, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलिग्राम चैनल के लिंक दिएगे जिस पर कलिक करके आप हमारी स से जोड़ सकते हैं, next question, what did the महाराजा do to ensure his safety, ensure मानोते हैं सूनिशित करना, महाराजा ने अपनी सुरुक्षा सूनिशित करने के लिए क्या किया था, he owned tigers, उन्होंने खुद का टाइगर पाला, married a princess, एक राजकुमारी से साधी की, prohibited British officer to enter his territory, और उसने अंग्रेज अधिकारी क अपने सामराजे में प्रवेश करने की अनुमती नहीं दी, he killed tiger उसने बागों को मारा, उसने बागों को मारा, अपनी सुरुक्षा के लिए क्या क्या उसने बागों को मारा, निर्दोस जानोरों की हत्या की, और पता है आपको जो वेक्ति निर्दोस जानोरों की हत्या करता है यानि यूं कह सकते अपने निस्पाफ लोगों के साथ छेडखानी करता है उनके साथ दूर वेवार करता है तो उसके साथ बुरा होता है आप कलप ना कर सकते है कि निन्यान में बागों को मारने वाला राजा केवल एक लकडी के बाग से मारा गया इसे किसी भी परकार के घमंड में चूर मत होना सोमे बाग ने किस परकार से राजा से बदला लिया रेवेंज माने क्या होता है बदला लेना यह जो मिनिंग्स है इस पर भी आप फोक्स किया करो विसेस द्यान दिया करो आपको पता होगा कि पेसेज में एक या दो परसन ऐसे आते हैं मिनिंग्स वाले जिनमें या तो प्रयाइवाची पूछा जाता है या फिर विलोम सबद पूछा जाता है तो क्या कहा गया कि How did the hundred tiger attack its revenge? सोवेंबाग ने किस परकार से रदाजा से बदला लिया? ए, silver on toy tiger, silver नहीं है, sliver है, यह द्यान रखना है on toy tiger's body picked his finger कि राजा के अंगुली के अंदर या राजा के अंगुली कह सकते हैं या हाथ है तो एक लकडी के tiger है कि एक प्रांस ने, silver होते हैं प्रांस, या नि छोटा सा कांटा कह सकते हैं उसका हलांकि कांटा नहीं होता, प्रांस ही होती है, उसने राजा के सरीर में अंगुली को चुबा दिया, अंगुली में लगाता या हतेली में लगाता तो ये कनफरम नहीं है, हाथ के में लगाता, हाथ से वो खिलोन अपने बच्चे को खिला रहा था जरम दिन पर उसको उसके साथ खेल रहा था उस वक्त यह कांठा लग गया या फिर बाई ब्याइंग फेंटेट बेहुस होने के कारण बाई ब्याइंग ग्लिट बाई यह हंटर की यनि एक सीकारी की हत्या करने कारण या बाई पुटिंग हीम in danger या खत्रे के अंदर होने के कारण तो देखो 100 टाइगर ने ये वाले उतर यानि ए स्लिवर ओन टॉय टाइगर बोड़ी प्रिक्ट हीज फिंगर या हीज पाम या हीज या हैंड फिंगर भी आ सकता है पाम मने हतेली और हैंड मने इन में से कोई अप्शन आ सकता है प्रिक्ट माने होता है बेदन करना बेदन करना मतलो अंदर चला जाना चुबना कह सकते हैं तो जो सोवा बाग था उसने सोवा बाग जो लकडी का बाग था उसने राजा के सरीर में या यूं कह सकते हैं राजा के हाथ में चुब कर या अंगली में चुब कर उससे बदला लि गया था इंफेक्शन कह सकते है अपने इंगलीज में संकरमन फेल गया और राजा की मौत हो गई थी तो सुम्य बाग ने बदला ले लिया और लेना वीच चाहिए प्यारे बच्चों वाई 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 था महाराजा सो एंग्जिस माने होता है लुक तो किल मारने के लिए हंडेट अगर वाई आगर महाराजा सोंव्य बाग को मारने के लिए क्यों उत्सुक था तो एंफेक्शन रॉंग तो प्रूव ही जाती है अपनी शुर्णिस सीथ करना और बही स्यवानी को गलत करना भी तो प्रूOW ही हेंटिस हन्टिस स्किल से, स्किल मने होता कोसल, यानि अपने सिकार करने के कोसल को सिद करना, तो इसमें से कौन सा उत्तर है, आपका ए उत्तर है, कौन सा है, ए उत्तर है, कि अपनी सुरुक्षया को सोरनी सिद करना, और भविश्यवानी को गलत साबित करना, आगे बढ़ते हैं अगले परसन क और अगला परसन आपकी सक्रीन पर आ चुका है Why did the maharaja double that tax Maharaja ने tax को double क्यों कर दिया Tax मानि होता है कर और कर को double या यूँ कह सकते राजस्वे को दुगना क्यों कर दिया था It is rage against the disappearance of the sheep and the pine hydrate tiger यहनी rage मानि होता है घुशा against मलव खिलाप the disappearance of the sheep यानि बेडों का गाइब होना and to find hundred tiger और सुवे बाग को ढूंडने के कारण to raise the fund fund बढ़ गया था इसलिए उसने double tax कर दिया to increase the income of the state राज्जी के अंदर जो income है उसको बढ़ाने के लिए उसने tax लगाया था या कुछ नहीं है तो बाई पहला ये डंग से option टेर नहीं किया गया है यानि बेडें गाइब हो रही थी तो सोचा कि साइद किसी बाग ने बेडे गाइब किये तो सुवे बाग को मारने के लिए वहाँ पहुचा और उसका गुसा गुसे के कार्ण ये बात से हो रहा है कि गुसे के कार्ण उसने क्या कर दिया राजये पर जो tax है वो double कर दिया था राजये पर नहीं उस गाउं में tax double कर दिया था जहां पर ये सूचना मिली कि वहाँ पर बाग हो सकता है तो वहाँ tax double कर दिया गया तो आपका उत्तर ए है प्यारी विधारतियों नेक्ष्ट के वर्शंस वाइट डिट दे किंग सेंड रिंग्स टू ब्रिटिश ओफिस्यल ओफिसर्स वाइप ओपिस्यल नहीं है ओफिसर होगा यानि ब्रिटिश अधिकारी की पतनी को अधिकारी को खुष रखने के यहाँ पर पलीज का अर्थ करप्यर नहीं है प्यारी विधारतियों पलीज का अर्थ यहाँ है खुष रखना यानि अपना राज्य बचाने के लिए और ब्रिटिश अधिकारी को खुष रखने के लिए B. टू इन्वाइट देंप और हंटिंग सिकार के लिए उन्हें आमतरित करने के लिए C. टू इन्वाइट देंप और फिष्ट फिष्ट माने होता है बोजन उनको भोजन के लिए आमत्रित करने के लिए to find more tiger और अधिक बागों को डूड़ने के लिए अंगुठी देने से बाग थोड़ी आते हैं भोजन पर निमंतन करने के लिए बाग थोड़ी आते हैं यहाँ पर उत्तर है आपका A अपना राज्य बचाने के लिए और अंग्रेज अधिकारी को खुष करने के लिए next question की बात करते है what approved the divas resourcefulness what approved the divas resourcefulness यानि आप divan का resourcefulness resource माने क्या होता? संसादन और fullness मिलो संपंता दिवान की सादन संपन्ता को आप किस परकार से सरोट संपन्ता को आप किस परकार से सिद्ध करते हैं इस वितS, उसकी बुद्यमता, इस intelligence, वितS मनना द चतुराई, उसकी चतुराई, intelligence, उसकी बुद्यमता, is ability to manage a tiger in मदरास और उसकी योगेता टू मेनेज करने की एक टाइगर इन मदरास मदरास के अंदर एक टाइगर मेनेज करने की उसकी योगेता तो उसकी योगेता टाइगर मदरास के अंदर उसने एक टाइगर को मेनेज कर दिया मेनेज का मिनिंग होता है M-A-N-E-G-E यह गलत लिख दिया गया है यहां पर तो his ability to manage a tiger in madras madras के अंदर एक tiger उपलब्द करवाने की योगेता उपलब्द करवा दिया ना सुवाबाग घर में रखावा था यह योगेता थी किस के पास दिवान के पास राजा से अच्छ है भई दिवान old son महाराजा ने अपने तीन वर्षिये लड़के के जनम दिन पर क्या उपहार भेंट किया प्रेजेंट मने होता है उपहार एक टोई एक खिलोना गोल्ड कोईन्स सोने के सिखके फोरेष्ट जंगल दे दिये या एक टोई टाइगर एक लकडी का बाग दे दिया तो आपका उत्तर क्या है डी है लकडी का बाग दिया जो उसकी मोत का कारण बना next question what is the moral of the story कहानी में नेतिक सिक्षा क्या मिल रही इसका moral क्या है power सक्ती power makes us powerful सक्ती हमें और भी अधिक सक्ति साली बनाता है power is meaningless before destiny destiny सक्ती है वो निर्थक है before destiny भाग्य के सामने destiny में क्या होता है भाग्य या किस्मत कह सकते है अपने तकदीर कह सकते है कि भाग्य के सामने सक्ती निर्थक है meaning मने होता है अर्थ और meaningless निर्थक भाग्य के सामने सक्ती क्या हो गई निर्थक हो गई अब आप समझ रहे होंगे कि बागों के सामने सक्ति दिखा रहा था वो वेक्ति एक लकडी के बाग से मारा गया अब वहां सक्ति क्या काम कर सक्ति है भाई वो बिमार हो गया उसके वो कांटा सा चूब गया तो सक्ति क्या काम कर रही है कुछ काम नहीं कर रही है मिनिंगलेस ह और यह निरर्थक ही हो रही है यूजलेस कह सकते है अपने उसे अनुप्योगी तो भाग्य के सामने सकती निरर्थक सी उतर हो गए आपका next question आपके सामने आचुका है what literary device has been used in the story इस कहानी में किस literary device का प्रियोग किया गया है literary device क्या होते हैं monologue, irony, satire, sarcasm, बहुत सारे हैं आपके पास sonate, essay, story यह सारे एक क्या है literary device हैं साहित्यक युक्तियां हैं जो आप English literature यह दी आगे की class में लेते तब आप इनको समझे पाएंगे तो यहां पर use हुआ है irony का आपको यहीं ध्यान रखना यहां पर irony का use हुआ है तो आपका भी उतर हो गया अगर irony नहीं आए के satire आये तो भी सही है, क्या है satire भी तो यहां पर उतर हो सकता है अगर आइरनी सेटायर दोनों आए तो आइरनी करना है अकेली आइरनी तो आइरनी हो गया अगर आइरनी नहीं हो तो सेटायर भी हो सकता है उपर बाले का उतर ठीक है न लिटरेरी ट्रम्स की बात की गए यहाँ पर डिवाइस कह सकते है अपने क्यों से न the futility of king's desire यानि राजा की इंच्छा को वैर्थ करना किस प्रकार से उसने सिध किया किस प्रकार से सिध किया by showing him a victim of toy tiger यानि बाग का सिकार दिखाकर लकडी के बाग से सिकार दिखाकर बना कर या by showing him powerful king एक सकति साली राजा दिखाकर to making the king 99 tigers या नहीं कह सकते हैं निन्यान में बाग मार कर अब देखो यहाँ पर पाठ में राइटर को महत्वपन माना गया किसको और राइटर को कि जो इस कहानी का लेखक है कृष्णा मूर्ती उसने जो राजा की इंच्छा थी या राजा का जो भाग था उसको वेर्थ के से सिद्गिया उसकी सकती को वेर्थ के से सिद्गिया के सिद्गिया कि उसका सिकार करवा दिया एक लकडी के बाग से असली बाग से नहीं एक लकडी के बाग से उसका सिकार करवा दिया विट्टिम मतलब सिकार करवाना तो यही उत्तर है आपका इस परसन का कौन सा ए उत्तर है नेक्स्ट क्वेस्टन आपके सामने इसा परसन पहले भी आ चुका है कि वट्ट सो क्या दिखाता है दे फाल्स जूटा इस कहानी में राजा का जूटा दम और यानि एहंकार गरव है वो क्या स्यो करता है किस स्यो करता है यानि बागों की हत्या करके और परकर्ती के परती कोई भी स्ताइत्वे नहीं रख कर या यूँ कर सकते हैं परकर्ती का कोई कंसंस नहीं करता है या प्रकर्ति के परति कोई प्रेम नहीं दिखाता है His desire to marry साधी करने के इंचा His order from the time to time और समय समय पर आदेश देना तो जूटा जो घमंड है वो आपका उत्तर ए है यानि बागों की हत्या करके और प्रकर्ति के परति कोई भी भाव ने रख कर तो ए उत्तर हो गया Next question की बात करते हैं Why did the king not permit British officer to click a picture with the dead tiger क्या है आगे dead के आगे कुछ हो रहे है सिर्फ tiger ही है कि why did the king राजा ने not permit अनुमती नहीं दी British officer अंग्रेज अधिकारी को to click a picture एक photo भी खिंचने के लिए with the dead tiger यानि मृत बाग के पास एक photo खिंचने की अनुमती भी अंग्रेज अधिकारी को राजा ने नहीं दी लेकिन यह नहीं दी तो क्यों नहीं दी यानि मृत बाग के पास अंग्रेज अधिकारी को photo खिंचने की अनुमती राजा ने क्यों नहीं दी to prove his might अपनी सकती दिखाने के लिए अब आप कहोगे कि नियमों के खिलाप केसे था तो आपको ध्यान रहे जैसे ही वो बड़ा हुआ और उसने बागों को मारना शुरू किया उससे ठीक पहले उसने समराजे में गोशना करवा दी कि कोई भी वेक्ती बागों के पास नहीं जाएगा कोई भी वेक्ती उनको मारेगा नहीं यहां तक कि कोई पत्थर भी नहीं फैंका गया यह दि पत्थर भी फैंकता है तो भी राज़ द्रो माना जाएगा तो विकोज इट वाज अगेंस्ट दरूल ओपीज स्टेट यह उसके राज्य के खिलापता तो C उत्तर हो गए आप प्यारे विदार्तियों आपके इस पर्शन का तो इतने ही क्यूजन है आपके प्यारे विदार्तियों आपने इस वीडियो को आंतक देखा इसके लिए आपको बहुत बहुत धनेवाद अगर यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें और गंटे का निशान दबा करें बेल आइकन क्लिक करके ओल बटन पर भी कलिक कर दीजिए अन्य साथियों के साथ सेर करना बिलकुल ना भूलिए हमारी पास जो बोर्ड प्रिक्षा के लिए जितने भी चैप्टर है उन सभी चैप्टर के हम MCQ परसन है वो तयार करेंगे और इसके अलावा important question बगरा भी हम तयार करेंगे कौन-कौन से परसन important है जो प्रिक्षाओं में आ सकते हाला कि कोई भी पाठो उसमें से आख 4-5 परसन अच्छे डंग से तयार कर लेते हैं उन्हीं से commonly परसन है वो उठ जाता है ध्यान ये रहे कि परसन की प्रिभासा है वो आपकी समझ में आ काल दीजिए क्योंकि प्रिक्षा होनी है चाहें इस्तती कुछ भी हो थोड़ी देरजी से हो सकती है अलग तरीके से हो सकती है अब्जेक्टिव टाइप सारे परसन दिये जा सकते हैं लेकिन आपका पेपर होगा ये मानकर आपको चलना है और तेयार रहना है कहीं ऐसा नहो कि आप ढिले पड़ जाए और त्यारी अच्छी नय हो पाए पैरविदार्तियों हम अगले चिप वीडियो में मिलेंगे एक उप्युक्त एक बहुती उप्योगी वीडियो लेकर तब तक के लिए जैहिंद जैभार्त वंदे मात्रम